राजुनात की अगवाई में शिरी नगर पहुंची तीन सान सदो वाली सर्वदले टीम की बैठक शुरूर शोपिया में प्रदशनकारियों ने मिनी सच्छवाले में लगा याग मनने वालों की संख्या तेहतर पहुंची पीम मोदी ने जिनपिंग से मुलाकात में पाक पर साधा निशाना कहा आतंक के सप्लाइस की पहचान हो चीनी राष्ट पदे जिनपिंग बोले भारत से अच्छे रिष्टे चाहता है चीन हिजबुल चीप सलावतिन ने फिर उगला जहर कहा भारते सानिकों की कबरगाहा बना दूंगा घाटी को आतंकवाद को ही बताया कश्मीर समस्या का समधान दिल्ली से बाहर व्यस्तर सीम केजरीवाल एक दिन की विदान सबा सत्र में भी मौजुद नहीं रहेंगे केजरीवाल पंजाब में करेंगे चुनावी रैलिया अभी मदर टेरेसा के कारेकरम में हैं मौजूद और मुस्लिम पर्सनल लोबोर्ड पर बरसे गीतगार जावेद अक्तर बताया मुसल्मानों का सबसे बड़ा दुश्मन तीन तलाग को सई ठहराने पर की निंदा ग्री मंतरी राजनात की अगुआई में 30 सांसदों की सर्वदल्य टीम ने शुरी नगर पहुँचकर बैठक शुरू कर दी है दो दिन के दोरे में ये सांसद अलग अलग समुदाई के लोगों से बातचीत करेंगे इस बातचीत का उद्देश्य कश्मीर के बिगड़े हालातों को सामान्य बनाना है घाटी में पिछले दो महिनों से कर्फ्यू लगा है इस दल में 20 पार्टियों से ज्यादा पार्टियों के सांसद है जिन में वितमंत्री अरंजेटली, राम विलास पासवान, कॉंगस के नेता, गुलाम नभी आजाद, मार्क स्वाधी, कम्यूनिस्ट पार्टी नेता, सीता राम यचुरी और ए आई-म, आई-म के सांसद असुद्दिम ओवेसी भी शामिल है के सभी निता, कुश्मीर में रास्दितिक दलोक के परतिमिद्यों से बात चीत करेंगे और शान्ती का कोई रास्ता निकालने का प्यास करेंगे हिजबुल कमांडर बुरहानवानी के मारे जाने के बाद घाटी में पैदा हुए हालात ठीक होने का नाम नहीं ले रही है 58 दिन भी कश्मीर के कई हिस्सों में कर्फ फिल जारी है हिंसा में मरने वालों की संख्या तेहत्तर तक महुँच गई है रविवार को शोपिया में प्रदशनकारियों ने मिनी सच्छवाले में आग लगा दी प्रदशनकारियों सुरक्षा बलों के बीच जड़प जारी है इस जड़प में करीब 20 लोग घायल हो गई है इससे पहले शनिवार को अनंतिनाग जिले के काजी गुंड के वेसु शेत्र में सुरक्षा बलों के साथ हुई जड़प में एक नागरिक की मोत हो गई जड़प में करीब 200 प्रदशनकारी घायल हो गई पिछले 58 दिनों से चल रहे हिंसा के बीच करीब 10,000 लोग घायल हो चुके है Most Wanted आतंकी और हिजबूल मुजाइद दिन का प्रमुक सयद सलाहुद्दीन ने कश्मीर में किसी तरह के शांतिपूर्ण समाधान में अर्चन डालने की कसम खाई है सलाहुद्दीन ने धमकी दिये कि वो घाटी को भारतिय सैनिकों की कबरगाहा बना देगा उसने कहा कि वो कश्मीरियों को सुसाइट बोमर्स बनाएगा जो घाटी को भारतिय फोजों का कबरगाहा बना देंगे साथ ही उसने इस लड़ाई को कश्मीर से बाहर ले जाने की भी बात कही बातचीत को व्यर्थ बताते होए सलाउद्दीन ने कहा कि आतंगवाद के अलावा कश्मीर का कोई समाधान नहीं है कश्मीरी ने तिर्टू लोगों और मुजाइद्दीन को पता होना चाहिए कि वहाँ कोई उप्चारिक शांतिपुन रास्ता नहीं है सलाउद्दीन ने कहा कि हिजबुल कमांडर वुर्भान बानी के मारे जाने के बाद कश्मीर में आंदोलन महत्पुन पड़ाओ पर पहुँच चुका है उसने कहा कि जब तक भारत कश्मीर को एक विवादित नहीं मानेगा तब तक बातचित नहीं हो सकती दिली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल 9 सितंबर को बुलाए गए विधानसबा के विशेस्त सत्र से दूरी बना सकते हैं इसकी वज़ा केजरिवाल का पंजाब दोरा है जहां वो 8 सितंबर से 11 सितंबर तक चुनावी रैलिया करेंगे सुत्रों की माने तो केजरिवाल पंजाब में किसानों का मैनिफेस्ट रो जारी कर सकते हैं पंजाब दोरे में चुनावी मसलों को लेकर तीन दिनों तक जनिता से समबाद होगा और कई बैठके भी होंगी लेकिन इसे बीच दिल्ली के मुद्दो पर बुलाएगा इस सत्र में केजरिवाल के शामिल होने की उमीद बेहत कम है अगस्त के महिने में दिल्ली विदानसबा के चार दिन के मोनसुन सत्र के दोरान केजरिवाल तीन दिन विदानसबा से नदारत रहे थे सितंबर के एक महिने में भी केज रिवाल धिली से दूर रहेंगे इस समय मुख्यमंत्री वेटिकन सिटी में मदर टेरेसा के कारेक्रम में शामिल होने गए है फिरो रिपोर्ट मेट्रो टीवी परिवार को चीन पहुचने के बाद विदेश मंत्राले के प्रवक्ता विकास वरूप ने मोदी के आगमन के बारे में टीट करते हुए कहा हनोई में सुबै हांग जोऊं में रात बियत नाम के दो दिवसिय दोरे के बाद मोदी यहाँ पहुचे हैं दोने देशों के बीच मतवेद का विशय बने मुद्दो में चीन पाकिस्तान आर्थी गलियारा भी शामिल है जो पाक अदिकलित कश्मीर से होकर गुजरता है दू पक्षिय वारता में पियम मोदी ने खिर्गिस्तान के बेश केक में चीनी दुदावास लोहवी स्पोर्ट की निंदा की पियम मोदी ने अपनी एक्ट एस्टिनिती के तहत वियत नाम दोरे पर कई एहन संकेत दिये पियम ने बौध मठ पगोड़ा गए और वहां बौध विक्षूओं से मुलाकात की पियम ने कहा कि भारत और वियत नाम के संबन 2000 साल प्राचीन है पियम मोदी ने कहा कुछ लोग यहां युद्ध का उद्श लेकर आई उन्होंने कहा जो युद्ध लेकर आई वो मिट गए जो बुध लेकर आई वो अमर हो गई बुध की शान्ती प्षूद्ध ही शान्ती का मार भी दिखाता है पियम मोदी ने कहा बम बंदूक वाले वियत नाम से सीखे की यूद से अधिक परिवर्टन बुद्ध लाता है उन्होंने कहा बो धरम का भारत से वियत नाम पहुचना और वियत नाम में चार हिंदू के मंदिरों के समारक का होना इस संबंध की पुष्टी करता है कश्मीर घाटी में प्रदशन कारियों पर अब पैलेट गन के बजाए मिर्ची पाउडर वाले पावा गोले का इस्तेमाल किया जाएगा किंग्डरि घरी मंतरी राजणा सिं抗 ने सर्वधलिय पर्तिनिदी मंदल के साथ कश्मीर जाने से एक दिन पहले इस पर सहमती दे दी आधिकारिक सूत्रों के नुसाल गिरी मंत्री ने स्वष्ट किया कि प्रदशनकारियों पर काबू पाने के लिए पैलिट गन के बजाए अब नोनी वेमाइड यानी पहला गार्निक एसिड वेनाईल एमाइड का इस्तेवाल किया जाएगा आपको बता दे कि आज तक्रीबन एक अजार गोले कश्मीर पहुँच जाएंगे पिछले महिने 24 और 25 अगस्त को कश्मीर दोरे पर गिनी मंत्री ने कहा था कि स्वष्टा वलो को पैलिट गन का विकल्प जल्द ही दिया जाएगा वेटिकन सिटी में एक समारो के दोरान रोमन कैथोलिक चर्च के पोप फ्रांसिसी मदर टेरिसा को संत खोशित करेंगे इस मोके पर दुनिया भर से आए मदर के एक लाख नियाई भी मोजूद होंगे पिरेश मंत्री सुष्णा स्वेराज के नित्रितु में केंद्र सरकार का एक बारा सदस्य प्रतिमिदी मंडल दिल्ली से सियम केजडिवाल के नित्रितु में और बंगा से सियम ममता बनरजी के नित्रितु में राज्य इस्तरिय दल भी इसकारे क्रम में शरीक होंगे नोबेल पुरुसकर विजेता दिवगंत मदर तेरेसा द्वारा इस्तापित मिशिनरी ओफ चारेटी के ननों के मताबिक मदर की लोग प्रेता के कारण गौम में होने वाले समारों का दुनिया भर में विशेश महतू होगा माराश्टर के सीम देविंदर फणनवीस और अभिनेता मिता बच्चन ने शनिवार को ज़ाडू लगाई तो चुछ भारत अभियान के तहट माकली नाथन का आयोजन किया गया था अमिता आभ इस अभियान के एमबेसजर है जेजे अस्पताल के बाहर कारे करता और चातरों के साथ पर नवीस और बच्चन भी ज़ाडू लेकर उतरे सीम ने कहा दो अक्तूबर तक माराश्टर के पचास शेह स्वच हो जाएंगी अब राज्य में साथ हजार गाउं खुले में सोच मुक्त है वही अमिता बच्चन ने कहा अगर आप किसी को गंदगी करते देखे तो जाकर उसे रोके उन्हें बताई कि वे क्या गलत कर रहे हैं अगर आप बार बार टोकेंगे तो लोग ज़रूर बदलेंगे यूपी के रामपूर के सुआर में नगर विकास मंतरी मोहमद आजम खान एक जनसभा को संबोधित करते होई बिना नाम लिए पीम मोधी पर जम कर हमला बोला उन्होंने देश के बादशा को कमजोर और बुजदिल करार देते हुए कहा कि देश के रखवालों के दुश्मन देश जहां सिर काट रहा हो वही देश का बादशा पाकिस्तान जाकर देश के दुश्मन की मा को कश्मीरी शोल भेट कर इसके पैल चु रहा है अगर उन्हें बादशाह बना दिया जाए तो पाकिस्तान के कबजे वाला कश्मीर भी हिंदुस्तान में होगा इस दोरान उन्होंने कहा कि एक पुंची पती ने देश के बादशाह को अपना एम्मेंस्टर बना कर कारोबार की दुनिया में बेच दिया है ये शर्म की बात है संदिप कुमार ने कोल ड्रिंग्स में नशे की दवा मिला कर दी और उसके बाद योन्शोशन किया ये औरोप उस महिला का है जो सीडी में दिखाई दे रही है महिला ने फिलिस के पास शिकायत दर्ज कराई है और अबाम आदमी पार्टी के पूर मंतरी के खिलाफ रेप का केस दर्ज हो चुका है इस बीच फिलिस ने संदिप कुमार को ग्रफतार कर लिया है पुलिस के मुताबिक संदिफ कुमार को गोट के सामने पेश किया जाएगा पुलिस का कहना है कि शुगवाती सबूत के आदार पर विधायप को गुरफतार किया गया है दरसल सीडी में दिली सरकार के बरखास्त मंत्री संदिफ कुमार के साथ दिख रही महिला के सामने आते ही एक बर स्यासी गलियारे में हडकम्प मच गया है जाविद अख्तर ने तीन तलाक के मुद्दे पर मुस्लिम परसनल लो बोर्ड पर भड़ास निकाली है जाविद अख्तर ने मुस्लिम परसनल लो बोर्ड को मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन बताया है जाविद अक्तर ने ट्वीट कर काहा मैं तीन तलाग को सही ठहराने पर मुस्लिम परसनल बोर्ड के कड़े शब्दों में निंदा खता हूँ पी अपने ही समुदाय के सबसे बड़े दुश्मन है गोर्टलाबे की बोर्ड ने तीन तलाग को सही ठहराया है बोर्ड ने सुप्रिम पोर्ड में हलफ नामा दाखिल किया है हलफ नाफे में बोर्ड ने कहा कि परसनल लोगों सामजिक सुदार के नाम पर दोबारा से नहीं लिखा जा सकता तलाग की वैदता सुप्रिम पोर्ड तैन नहीं कर सकता है पाकिस्तान के पूर्व मंत्री रह्मान मलिक ने भारत पर आरोप लगाते हुए कहा कि भारत ने अलगाववादी मेताव की साहिता करके पाकिस्तान के ब्लूचिस्तान में पूर्वी पाकिस्तान जासे सिती पैदा कर दी है आसिफ अली जरदारी की सरकार में पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी से मंत्री रहे रहमान मलिक ने भारत पर अलगावादियों की मदद करने का आरोप लगाया है रह्मान मलिक ने कहा कि ब्लूचिस्तान में बंगाल भाजन के समय हुई पूर्वी पाकस्तान जैसे स्थिदी बन रही है इस स्थिदी में पस्चिमी देशों का संग्रुक्षन प्राप्त कर भारत अफगानिस्तान के साथ मिलकर मुक्त वाहिली की भूमिका निवा रहा है सुनाई गई थी कासिम को फासी देने का अंतिम आदेश जेल अधिकारियों को सोपा गया था फासी से जेल अधिकारियों ने कासिम अली मीर के परिवार को अंतिम बार मिलने के लिए बुलाया था सभी प्रिक्रिया पूरी करने के बाद ढाका के बाहरी लाके में मोजूद काशिम पूर के इंद्रिय कारगार में कड़ी सुरक्षा के बीच कासिम को फांसी के फंदे से लटका दिया गया